अगर लक्ष्य हो निश्चित तो तकदीर बदल जाती है और मिल जाए सरकारी नौकरी तो जिंदगी संवर जाती है। आपके सफलता के मार्ग में आ रही बाधाओं को एक और करते हुए हम ले चलेंगे आपको सफलता के द्वार। तो CRPF में अपनी 100% सिलेक्शन सुनिश्चित करने के लिए ज्वाइन करें SSC MAKER का CRPF स्पेशल बैच, जिसमें आपको अनुभवी अध्यापकों के माध्यम से सभी क्लासेस एकदम बेसिक से दी जाएंगी। तो अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करिए SSC MAKER का ऐप या दिए गए नंबर पर कॉल करें। नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? एक बार जल्दी से आप सभी स्टूडेंट कमेंट करके बताएं, तैयारी आप लोगों की कैसी चल रही है, पढ़ाई कैसी चल रही है, फटाफट कमेंट करके बताइए। आप सभी को good evening, good evening, good evening. जल्दी से आप सभी स्टूडेंट जुड़ जाइए, कॉपी पेन लेके बैठेंगे और आप सभी स्टूडेंट नोट भी करेंगे। आज आप लोगों के लिए एक स्पेशल क्लास हम लेने वाले हैं reasoning की। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज कराने वाले हैं जो आपके आगामी एग्जाम SSC MTS, SSC CGL, CHSL और आपके CRPF TRADESMEN और भी आपके जो अदर एग्जाम है जिसमें reasoning आते हैं, तो उन सभी एग्जाम के लिए ये क्लास इंपॉर्टेंट होने वाली है। क्योंकि दोस्तों आज की क्लास में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन रखे हैं जो लगभग लगभग सभी परीक्षाओं में देखने को मिलते हैं, उन प्रश्नों को कराने वाले हैं। और सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे ताकि reasoning के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को पेन उठाने की ज़रूरत ना पड़े। तो सभी स्टूडेंट जल्दी से जुड़ जाए। चलिए, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग आप सभी को गुड इवनिंग। तैयारी अच्छी चल रही है, ज़बरदस्त चल रही है। देखिए मन लगा कि आप लोग तैयारी करिए। 2023 जो है ना आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है और इसमें आप ही देख रहे हैं आप लोग कि बहुत सारी वैकेंसी आ रही है, क्योंकि 2024 में चुनाव है इससे पहले पहले आप लोग मन लगा के पढ़ दीजिए और सिलेक्शन ले लीजिए, क्योंकि वैकेंसी देख रहे हैं, भरमार है वैकेंसियों की, ठीक है? तो अच्छे से आप लोग पढ़िए, मन लगा के तैयारी करिए, नहीं समझ में आ रहा है तो पूछिए, ठीक है? चलिए तो आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। कुछ क्वेश्चन आज की क्लास में हम आप लोगों के लिए टेस्ट के तौर पे भी रखने वाले हैं, जिसका आंसर आप सभी स्टूडेंट कमेंट करके बताएंगे, ठीक है? चलिए देखेंगे आप सभी स्टूडेंट पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन का आंसर देखना चाहते हैं, कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो इस क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, फटाफट बताइए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है और ऐसे प्रश्न हम आप लोगों को पहले भी कराए हैं। क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। जिस प्रकार से 18 का संबंध 5 से है, उसी प्रकार से 12 का संबंध किससे होगा, इन चारों विकल्पों में से आप सभी को बताना है। तो जल्दी से आप सभी स्टूडेंट कमेंट करें तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हम देखिए आप लोगों को क्या आंसर दे रहे हैं। देखिए यहां पे ऐसे कर लीजिएगा, अठारह का संबंध पांच से है तो बारह का संबंध किससे होगा। क्वेश्चन क्या है, अठारह का संबंध, ध्यान दीजिएगा, अठारह का संबंध जिस प्रकार से पांच से है उसी प्रकार से बारह का संबंध, ट्वेल्व का संबंध किससे होगा, आप सारे स्टूडेंट बताएं क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। छह आ रहा है, छह इस क्वेश्चन का आंसर नहीं होगा। कैसे छह आ रहा है एक बार बताएं आप लोग। हाँ, कुछ स्टूडेंट बहुत अच्छे हैं, सही आंसर दे रहे हैं। लॉजिक भी बताएं कैसे आप सॉल्व कर रहे हैं। माइनस कर रहे हैं, देखिए माइनस करेंगे तो नहीं होगा ना, माइनस कैसे हो सकता है। देखिए माइनस अगर आप इसमें से करेंगे, 18 में से कितना माइनस करेंगे, 13, लेकिन 12 में से क्या आप 13 माइनस करेंगे तो माइनस में चला जाएगा, तो ऐसा कोई संख्या आपको ऑप्शन में दिख नहीं रहा है, तो ऐसे नहीं होगा। हाँ, कुछ स्टूडेंट 10 बोल रहे हैं, 4 बोल रहे हैं, कुछ भी आंसर नहीं देना है। कुछ बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, बाकी लोगों को समझ में ही नहीं आ रहा है। चलिए बताएं क्या होगा। देखिए समझिएगा एक बार, देखिए इस क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखेंगे, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल है। ना समझ में आए तो आप ऐसा कुछ करिए ना, 18 को क्या करें कि 15 हो जाए। अगर आप देखें, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, ये 18 है ना, अगर 18 को हम ध्यान दीजिएगा, 18 को अगर हम 3 से भाग करते हैं तो कितनी बार में जाएगा, 6, लेकिन यहां पे है 5, तो एक माइनस कर देंगे तो 5 होगा, ठीक है, एक माइनस करेंगे तब जाके 5 हुआ है। चलिए इसी प्रकार से 12 है ना, 12 को भी आप 3 से भाग करिए तो तीन चौक को 12 हुआ, इसमें भी एक माइनस करेंगे तो 3 होगा। क्वेश्चन मार्क पे क्या होगा, 3, ऑप्शन नंबर होगा सी। ऐसे कितने स्टूडेंट कर रहे हैं, ऐसे कितने स्टूडेंट कर रहे हैं बताइएगा।
चलिए समझ में आ गया। या आप इसको ऐसे देख रहे थे, या आप इसको ऐसे देख रहे थे, पांच का क्या किए हैं, तीन गुना किए हैं प्लस तीन किए हैं। तो यहां पे जब तीन होगा तो तीन का क्या करेंगे, तीन गुना करेंगे प्लस तीन, तीन तीन के नौ, तीन बारह। ऐसे भी आप सोच सकते हैं, बात वही है, बात घुमा फिरा के वही है। तो ऐसे आपका आंसर होगा थ्री। वेरी गुड, बहुत अच्छे, जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं थ्री, ऑप्शन नंबर थ्री। और बाकी लोग जो लोग दे रहे हैं ऑप्शन नंबर ए बी और डी, जो चार दस और छह आंसर दिए हैं, समझ ले कैसे हुआ है, गलती नहीं करना है, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन सीरीज का है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। इसमें थोड़ा सा एक ऑप्शन गड़बड़ हो गया है, रुक जाइए रुक जाइए दो सेकेंड। यहाँ पे थोड़ा सा हम ऑप्शन सही कर देते हैं क्योंकि ऑप्शन यहाँ पे क्या है ना, गलत हो चुका है। चलिए ऑप्शन इसमें ना आप लोग थोड़ा सा इसे सही कर लीजिएगा, दो सेकंड बता रहे हैं। इसको ऑप्शन को मिटा देते हैं क्योंकि ऑप्शन में थोड़ी सी गलती हो गई है। आप इस सीरीज को देखिए तब तक सॉल्व करिए, सारे स्टूडेंट सीरीज को देखिए और सॉल्व करिए। चलिए सारे स्टूडेंट तब तक सीरीज को देखिए और सॉल्व करिए, तो आप लोग बताइए क्या होगा इसका। चलिए इस सीरीज को आप लोग सॉल्व करिए तो बताएं सीरीज का आंसर क्या होगा। आ, यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है दी गई श्रृंखला में लुप्त संख्या ज्ञात करें। दोस्तों यहाँ पे एक सीरीज चल रहा है, श्रृंखला चल रहा है, एक संख्या यहाँ पे गायब है, यहाँ पे जो संख्या गायब है वही बताना है क्या होगा। बताइए तो क्या इस क्वेश्चन का आंसर आ रहा है, फटाफट कॉमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ रहा है आप लोगों का, जल्दी से बताएं, सारे स्टूडेंट बताएं और एक साथ कॉमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हाँ फटाफट बताइए। चलिए देखिए सीरीज जो है वो है आपका थ्री, तीन है, ग्यारह है, उसके बाद अड़तीस है, उसके बाद से एक सौ दो है, फिर क्वेश्चन मार्क है, उसके बाद से चार सौ तैतालीस है। तो इस क्वेश्चन मार्क पे क्या आएगा, कौन सी संख्या आएगी, आप सभी को बताना है। फटाफट कमेंट करिए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, कैसे बढ़ रहा है। अच्छा कुछ स्टूडेंट बता रहे हैं बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे आंसर आ रहे हैं। देखिए सिंपल है, आसान क्वेश्चन है, समझते हुए करें। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। कुछ स्टूडेंट बता रहे हैं, कुछ लोग नहीं समझ पा रहे। देखिए कैसे सॉल्व होगा, एक बार ध्यान दीजिएगा। ये देखिए तीन से ग्यारह हुआ है, बढ़ा कितना है आठ, ग्यारह से अड़तीस हुआ है, तो आप अड़तीस में से ग्यारह घटाएंगे तो आठ में से एक जा सात, तीन में से एक जा दो, सत्ताईस, फिर अड़तीस से कितना हो गया है, एक सौ दो हो गया है। तो इधर देखा जाए तो बासठ, बासठ दो चौसठ, कितना बढ़ा है, चौसठ बढ़ा है। फिर आगे क्या बढ़ेगा और उसके बाद क्या होगा, ये चीज देखना है। तो आप थोड़े से दिमाग लगाएंगे तो ये आठ है, सत्ताईस से चौसठ है, ये चीज अगर आप देख रहे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा क्या हो रहा है, ठीक है।
हाँ कुछ लोगों को 127 भी आ रहा है आंसर। अच्छा देखिए थोड़े से दिमाग लगाइए, देखिए ज्यादा कुछ नहीं है। ये जो आठ है ना, ये जो आपके सामने आठ दिख रहा है, ये दो का क्यूब है। ये सत्ताईस जो दिख रहा है ना आपके सामने, यहाँ पे सत्ताईस है, तो ये तीन का क्यूब है। ये चौसठ क्या है, चार का क्यूब है। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा पांच का क्यूब, पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस होगा। एक सौ दो और एक सौ पच्चीस जुड़ के क्या होगा, दो सौ सत्ताईस होगा। कितना होगा, टू टू सेवन, दो सौ सत्ताईस होगा। फिर आगे अगर हम बात करें तो क्या होगा, छह का क्यूब, छह छह छत्तीस के दो सौ सोलह, जब दो सौ सोलह जोड़ेंगे तो छह और सात तेरह हो जाएगा, दो एक तीन एक चार हासिल जुड़ के हो जाएगा, उसके बाद दो दो चार, चार सौ तैंतालीस। आगे भी सीरीज सही है, इसलिए आंसर होगा दो सौ सत्ताईस। क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। बहुत अच्छे, क्या चल रहा है, क्यूब चल रहा है, टू का, थ्री का, फोर का, फाइव का, सिक्स का, ऐसे बढ़ा है। क्या बढ़ा है, हाँ क्यूब के रूप में संख्याएं बढ़ रही है। वेरी गुड, बहुत अच्छे, समझ में आ गया है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वेरी गुड, बहुत अच्छे, एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दीजिएगा आंसर, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आंसर देना है। तरीका आप सभी को पता है कैसे ऐसे प्रश्नों को सॉल्व किया जाता है। क्वेश्चन है, किन दो चिन्हों का परस्पर बदलने से निम्न समीकरण सही हो सकता है। समीकरण यहाँ पे है पंद्रह प्लस तीन गुने नौ माइनस चार भाग्य सोलह बराबर संतावन होना चाहिए, बराबर क्या, फिफ्टी सेवन, यानी कि संतावन आना चाहिए। किन दो आ, सिंबल को आपस में बदल दे, ये बोल रहा है, परस्पर बदलने से, यही बोल रहा है ना। बताए तो क्या आंसर होगा, कैसे सॉल्व करेंगे आप इस क्वेश्चन को, बताइए। एक साथ कमेंट करें सारे स्टूडेंट, बताएं क्या होगा आंसर। सर हमारे यहाँ बारिश हो रहा है। हाँ बहुत जगह बारिश हो रहा है, इधर भी एक दो दिन से देख रहे हैं बारिश का मौसम बना हुआ है। तो चलिए कोई बात नहीं, पढ़ाई करिए, बारिश हो रहा है तो और अच्छी बात है, पढ़िए। नेट नहीं चल रहा है बारिश की वजह से, ये तो गलत बात है। बताइए क्या आंसर होगा, एक साथ कमेंट करिए सारे स्टूडेंट, बताइए क्या होगा आंसर। कुछ भी आंसर आ जा रहा है, वेरी गुड, बहुत अच्छे। कुछ बच्चे बहुत अच्छे हैं जो तुरंत पकड़ लेते हैं। देखिए जब कभी भी इस प्रकार का आपके सामने समीकरण दिखे तो आपको बताए थे ना कैसे आप सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आप क्या देखेंगे, जिस ऑप्शन में भाग वाला सिंबल हो, देखेंगे पहला में नहीं है, दूसरा में भाग और माइनस। अगर हम माइनस की जगह भाग करेंगे तो क्या ये नौ चार से विभाजित होगा? नहीं होगा। तो इस ऑप्शन को क्या चेक नहीं करेंगे। फिर ऑप्शन नंबर डी में है प्लस और भाग, प्लस की जगह पे अगर हम भाग कर दे तो क्या पंद्रह तीन से विभाजित होगा? हाँ, तीन के पहाड़े में पंद्रह आता है, पंद्रह तीन से कटेगा। तो यानी ऑप्शन नंबर हम डी को पहले चेक करेंगे। यानी क्या करना है आपको, प्लस की जगह क्या करना है, ध्यान दीजिएगा, प्लस और भाग को आपस में बदलना है। यहाँ भाग है तो यहाँ पे प्लस और यहाँ पे प्लस है तो भाग, ठीक है। तो ये एक नया समीकरण बनेगा। इसमें बस याद आपको रखना है, जहां पे भाग वाला सिंबल हो पहले उस ऑप्शन को चेक किया जाता है। ज्यादातर क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, हंड्रेड क्वेश्चन नहीं, लगभग 100 क्वेश्चन की बात करें तो पंचानवे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो भाग वाले सिंबल से ही सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। एक दो क्वेश्चन अलग टाइप के इसमें आते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। तो एक समीकरण बनाएंगे इसको, ये समीकरण बनेगा पंद्रह, अब भगे हो जाएगा, प्लस नहीं भगे, तीन गुने नौ माइनस चार, अब भगे नहीं, भगे की जगह प्लस, ठीक है। उसके बाद सोलह बराबर क्या संतावन, यानी कि फिफ्टी सेवन। इसको सॉल्व कैसे करते हैं, BODMAS rule, B O D M A S. B का मतलब ब्रैकेट कोष्टक, कोष्टक तो है नहीं, ओ का मतलब ऑफ, ऑफ का मतलब का, का का मतलब गुना, इसमें है नहीं। फिर डी, डी का मतलब डिवाइड भाग, एम का मतलब मल्टीप्लाई गुणा, ए का एडिशन जोड़, एस का सब्ट्रैक्शन घटाओ, यानी इसी क्रम में चलेंगे। पहले देखिए ब्रैकेट, बार ब्रैकेट होता है, छोटा ब्रैकेट होता है, उसके बाद से मझोला ब्रैकेट होता है, बड़ा ब्रैकेट होता है, तो ये सब ब्रैकेट तो इसमें है नहीं, का भी नहीं है, भाग है, तो पहले भाग करेंगे। भाग करेंगे पंद्रह को तीन से भाग करेंगे तो तीन पच्चे पंद्रह, पांच गुने नौ माइनस चार प्लस सोलह बराबर क्या होना चाहिए, संतावन होना चाहिए, ठीक है। भाग कर दिए हैं, अब क्या करेंगे, गुना करेंगे। गुना कहाँ है, गुना यहां पे है, तो पांच नवा क्या हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगा, माइनस चार प्लस सोलह बराबर क्या आना चाहिए, फिफ्टी सेवन आना चाहिए, ठीक है। अब क्या करेंगे, जोड़ेंगे, क्या करेंगे, जोड़ेंगे। पैंतालीस और सोलह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, इकसठ हो जाएगा। क्या करेंगे, इनको जोड़ना है, तो इकसठ माइनस चार बराबर क्या होना चाहिए, संतावन। इकसठ में से चार घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, फिफ्टी सेवन बराबर फिफ्टी सेवन हो रहा है। किस ऑप्शन से हुआ, ऑप्शन नंबर डी से, इसलिए ऑप्शन नंबर डी को क्या करेंगे, राइट आंसर बोलेंगे। क्या बोलेंगे, ऑप्शन नंबर डी क्या है, आंसर आपका होगा। इसी से कंडीशन पूरा सेटिस्फाइड हुआ है, इसलिए आपका आंसर होगा, ठीक है। बताइए क्लियर है, समझ में आ गया है कैसे सॉल्व हुआ है ये बताइए तो सारे स्टूडेंट, सभी को समझ में आ गया है या किसी को नहीं आया है? नहीं आया है तो दोबारा समझाएंगे, आ गया है तो आगे चलेंगे। जल्दी से कमेंट करिए और मन लगा के तैयारी करिए, अच्छे से आप लोग पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अब आप लोगों के सामने बहुत सारी एग्जाम है। अब आपका अभी नेक्स्ट मंथ से यानी अप्रैल से ही बात करें, यानी कल के बाद से, तो आप देखेंगे आपके सामने CGL का फॉर्म होगा, CGL का भी एग्जाम देना है, एमटीएस का भी आपका मई में एग्जाम स्टार्ट होने वाला है, तो एक महीना टाइम है, एमटीएस के लिए भी आप पढ़िए। CRPF का है तो CRPF के लिए पढ़िए, पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए। लग के अगर आप ये पाँच छः महीना पढ़ देंगे ना तो आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा, अगर मन लगा के पढ़ते हैं तो। और आप लोगों के लिए सारी क्लासेस चलाई जा रही है, बस आप लोग पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, ठीक है। चलिए आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। हाँ, अगला क्वेश्चन देखेंगे, question number four. Question number four काफी इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर आप लोग देंगे, देखें कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। क्वेश्चन है, दिए गए चार समूहों में से उस समूह को ज्ञात कीजिए जो दिए गए संख्या समूह के समान है। पांच, तेरह, बारह जिस प्रकार से आपस में संबंधित है उसी प्रकार से इन चारों विकल्प में किसका संबंध है, बताइए तो सारे स्टूडेंट कमेंट करें। पांच है, तेरह है, बारह है, बताइए क्या होगा इसका आंसर। देखिए पांच, तेरह, बारह, पांच है, तेरह है और बारह है, जिस प्रकार से ये आपस में संबंधित है उसी प्रकार से अगर देखा जाए तो पांच, आठ, तेरह माइनस एक, ऐसा कुछ सोचिए या कुछ अलग तरीके से सोचिए और आंसर दीजिए, बताइए तो।
क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, क्लियर है? आसान है? हाँ, सोमवार से आप लोगों के लिए बता दें CGL, CHSL, MTS के लिए ग्यारह बजे से जनरल अवेयरनेस की आपकी क्लास हम कंटिन्यू करा रहे हैं, चार बजे से reasoning ki class कंटिन्यू करा रहे हैं, ठीक है। सोमवार से क्लासेस चलेंगी, ठीक है। हाँ, प्रैक्टिस सेट चलवाएंगे बहुत ही बेहतरीन तरीके से। चलिए, हाँ, मैथ्स और reasoning के लिए तो आठ बजे हम आप लोगों को पढ़ा ही रहे हैं। उसके बाद से सुबह में आपकी नौ बजे से आ, संडे को क्लास आपकी शेड्यूल होगी गुलशन सर की, ठीक है। हाँ, संडे को नौ बजे गुलशन सर की मैथ्स की क्लास लेंगे, जिसमें एक कोई टॉपिक पढ़ाएंगे आप लोगों को CGL, CHSL, MTS के लिए बेहतरीन तरीके से, ठीक है, संडे से। चलिए, क्लियर है, आगे चले। कुछ नहीं समझ में आ रहा है, अलग अलग आंसर देने लगे, लॉजिक ही नहीं पता चल रहा है। देखिए लॉजिक नहीं पता चल रहा है तो देखिए हम आप लोगों को क्या बताए थे, क्या बताए थे, संख्या को आप ध्यान से देखिएगा, पांच है, तेरह है, बारह है। अगर बड़ी संख्या की बात करें, बड़ी संख्या की बात करें तो बड़ी संख्या क्या है, तेरह है। बड़ी संख्या की बात करें तो क्या है, तेरह है। अगर बात करें पांच बारह को आप तेरह कर सकते हैं तो आपको पता है पांच बारह तेरह क्या होता है, ट्रिपलेट होता है। ये आप सभी को पता है। बस इसमें वही चीज करना है। ट्रिपलेट का मतलब सिंपल भाषा में अगर बोले तो ये पांच का स्क्वायर, दो छोटी संख्याओं का स्क्वायर करके जोड़िए और बराबर बड़ी संख्या का स्क्वायर होगा, यानी कि पांच का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर बराबर होगा तेरह के स्क्वायर के। समझ रहे हैं? देखिए पांच का स्क्वायर पच्चीस होगा, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस होगा, तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर होगा। तो आप एक सौ चौवालीस और ये जोड़ेंगे तो पांच चार नौ हो जाएगा, चार दो छह हो जाएगा, एक, एक सौ उनहत्तर बराबर एक सौ उनहत्तर। समझ में आ रहा है? ऐसे ही आपको देखना है किस संख्या का होगा। पंद्रह का स्क्वायर तेरह का स्क्वायर, ध्यान दीजिएगा, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, तेरह का एक सौ उनहत्तर, उन्नीस का नहीं, तेरह का ग्यारह का ग्यारह नौ, फिर देखिएगा छह आठ दस। समझ में आ रहा है कुछ कुछ? देखिए ऑप्शन नंबर डी पे आप डायरेक्ट जाइए, छह आठ दस क्या है, छह है, आठ है, दस है, छह है, आठ है, सॉरी छह दस आठ है ना, हाँ छह है, बीच में दस है और उसके बाद से आठ है। तो छह का स्क्वायर क्या होगा, छत्तीस होगा। आठ का स्क्वायर क्या होगा, आठ का स्क्वायर चौसठ होगा। छत्तीस प्लस चौसठ क्या होगा, जोड़ेंगे तो सौ होगा। और दस का स्क्वायर भी क्या होता है, सौ ही तो होता है। ऑप्शन नंबर डी, कुछ नहीं करना है।
देखिए जरूरी नहीं है आपको पूरा स्क्वायर करके जोड़ना ही है। पांच के स्क्वायर पच्चीस, यहाँ पे पांच इकाई अंक पे होगा इसका नौ, नौ पांच चौदह चार होगा, लेकिन नौ का एक, नौ नौ इक्यासी एक, समझ रहे हैं? ऐसे देखिएगा तीन तिरी के नौ, फिर उसके बाद एक एकम एक, नौ एक दस, सात सत्ते उनचास, नौ नहीं होगा, समझ रहे हैं ना? ऐसे भी देख सकते हैं, ये नहीं कि बड़ा का स्क्वायर करके आपको चेक करना है। हाँ इकाई अंक से भी आप कर सकते हैं, सबको फटाफट फटाफट सेकंडों में हो जाएगा। ये नहीं कि आप स्क्वायर कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, घटा रहे हैं, ऐसा नहीं, बस इकाई अंक पे देख लीजिए हो रहा है कि नहीं। यूनिट डिजिट तो आप चेक ही कर लेते हैं। सबका आ रहा है ऑप्शन नंबर डी, क्लियर है? बहुत अच्छे, एकदम सही, जितने बच्चों को क्लियर है, समझ में आ गया है। तो इसमें क्या किए हैं, छह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर बराबर दस का स्क्वायर हो रहा है ना, एकदम सही। चले आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे चले। हाँ अच्छा, question number five, question number five का आंसर आप लोग दीजिए, इंपॉर्टेंट है और इस प्रश्न को हम टेस्ट के तौर पे रखते हैं, देखते हैं कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में व्यवस्थित करें। अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में ऑर्डर करना है। अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम या डिक्शनरी के अकॉर्डिंग आपको इसको जो शब्द दिए गए हैं ना, इनको व्यवस्थित करना है। आ, यहाँ पे देखिएगा आप लोग, हैबिट है, हैबिटेट है, हैंडल है, आ, हैमर है, उसके बाद हार्वेस्ट है, इनको व्यवस्थित करना है। तो व्यवस्थित करिए तो देखें कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं इस क्वेश्चन का। फटाफट आंसर दीजिए आप लोग। हाँ सारे स्टूडेंट कमेंट करें इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। अगर आपको ए बी सी डी पता है ए से जेड तक तो आप आराम से बता सकते हैं। जल्दी से कमेंट करिए, बताइए क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, एक साथ कमेंट करिए सारे स्टूडेंट, देखें कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। चलिए फटाफट कमेंट करें आप सारे स्टूडेंट, बताएं क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताएं। मन लगा के पढ़िए, अच्छे से तैयारी करिए। ए बी सी डी सारे ऑप्शन नहीं है। हाँ कुछ स्टूडेंट बता रहे हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छे। देखिए कैसे सॉल्व करना है, देखिए नहीं समझ में आ रहा है कोशिश करिए। देखिए सब में देखिए कॉमन क्या है, कॉमन क्या है। अगर आप बात करें सब में कॉमन की तो एच ए, इसमें भी देख रहे हैं एच ए, फिर इसमें एच ए है, इसमें भी एच ए है, इसमें भी एच ए है। अब चलेंगे आगे, आगे अगर चले तो ये देखिएगा इसमें बी है, इसमें बी है, उसमें एन है, नहीं छोड़ना नहीं है अभी, आर है, एम है, इसे नहीं, बी है, फिर देखेंगे इसमें आई है, इसमें भी देखेंगे आई है, इसमें टी है, इसमें भी टी है, लेकिन ये क्या हो गया, समाप्त हो गया। ये समाप्त हो गया तो एक नंबर क्या हो जाएगा, पहले हो जाएगा, एक नंबर पहले हो जाएगा। देखिएगा फिर उसके बाद से क्या है, यहाँ पे टी है, उसके बाद से देख रहे हैं ए है, मतलब अगला जो होगा ये दो होगा, पहले एक नंबर होगा फिर दो नंबर होगा। इन दोनों का काम समाप्त। अब आगे देखेंगे एच ए एच ए अब देखिएगा, इसमें एम है, इसमें क्या है एन है और इसमें आर है। तो बताइए एबीसीडी पढ़ेंगे तो पहले एम आएगा एन आएगा या आर आएगा? तो आप बोलेंगे एम आएगा। तो एम का क्रम क्या है? चार। तो ये चार नंबर हो जाएगा। एम के बाद क्या आता है? एन तो ये हो जाएगा तीन नंबर। फिर उसके बाद से क्या होगा? उसके बाद से ये आपका आर आएगा। क्या आएगा? उसके बाद से आपका ये क्या आएगा? आर आएगा, आर, ठीक है? तो ये इसका क्रम क्या हो जाएगा? पांच। तो आंसर होगा one two four three five, one two four three five, one two four three five option number B में दिख रहा होगा सभी बच्चों को। बताइए one two three five, five last में जाएगा। बताइएगा क्लियर है? हाँ, ऑप्शन नंबर बी सबका आंसर आ रहा है, एकदम सही, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, सबका ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, एकदम सही। समझ में आ गया है? समझ में आ गया तो एक बार ऐसा कमेंट करिए, नहीं आया तो दोबारा समझाएंगे। बताइए समझ गए? ऑप्शन नंबर बी आ गया, वेरी गुड। समझ में आ रहा है तो फटाफट आज की क्लास को आप लोग लाइक कर दीजिए। जितने भी नए स्टूडेंट हैं, सभी के सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जुड़ जाइए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए और मन लगा के पढ़िए। आप लोगों के लिए क्लासेस चल रही हैं लगातार। देखिए, और एक बात और बता दें, आप लोगों के लिए SSC MAKER ऐप पे भी क्लासेस चलाया जा रहा है, आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लास चल रही है। तो आप सभी स्टूडेंट ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी उसका लिंक है, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट ऐप को जरूर डाउनलोड करिए। ऐप पे आपके आगामी एग्जाम हम आपको बता दें, अभी देखिएगा आप लोगों के लिए CGL के लिए कल से बैच स्टार्ट होने जा रहा है। SSC CGL 2023 के लिए SSC MAKER ऐप पे संकल्प बैच हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं एक अप्रैल से। कब से? एक, एक अप्रैल से आप लोगों की इस पे क्लासेस चलेंगी, एकदम बेसिक से, जीरो लेवल से, चैप्टर बाय चैप्टर चलने वाली है और 100% सिलेक्शन दिलाने के लिए चलने वाली है। 90 दिनों में आपका पूरा कोर्स कंप्लीट करा दिया जाएगा। जो भी नए स्टूडेंट है या पुराने स्टूडेंट है, इस बैच से आप लोग जुड़िए, पढ़िए और अपने सिलेक्शन को 100% सुनिश्चित करिए। बैच की फी 500 रखी गई थी, लेकिन अगर आप कूपन कोड अप्लाई करते हैं CGL 40, क्या CGL, CGL 40, तो 40% इसमें ऑफ हो जाएगा। ये बैच आपको मात्र तीन सौ रुपए में पड़ेगा। ऑफर आप लोगों को दिया गया है 5 अप्रैल तक। तो सभी बच्चे जुड़ जाएंगे। जुड़ने में अगर कोई आपको समस्या आ रही है तो आप SSC MAKER के customer care number seven zero eight zero one zero eight triple five इस नंबर पे कॉल करके बात कर सकते हैं। तो क्लासेस शानदार और जबरदस्त तरीके से स्टार्ट होने जा रही है 1 अप्रैल से, और आप लोगों को 100% सिलेक्शन दिलाने के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट के माध्यम से हम लोग इस बैच को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो सभी बच्चे जरूर जुड़े, जितने भी स्टूडेंट तैयारी करेंगे। अब आपका 1 अप्रैल के बाद अब देखिए आपका हो सकता है कल या अप्रैल के फर्स्ट वीक में SSC CGL 2023 का नोटिफिकेशन भी आ जाए, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट जरूर जुड़ेंगे। और हम आप लोगों को बता दें, जो स्टूडेंट, अ, CRPF एग्जाम की तैयारी करें, CRPF technical and tradesman दो हज़ार तेईस एग्जाम की तैयारी करें, उनके लिए भी SSC MAKER ऐप पे स्पेशल बैच चल रहा है हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए। इसमें भी आपकी जो क्लासेज हैं एकदम बेसिक से जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है। तो सभी बच्चे फॉर्म भर दीजिए, अगर फॉर्म नहीं भरे हैं तो फॉर्म भर के उसके बाद से आप लोग तैयारी में एकदम लग जाइए। बैच की फी बहुत ही कम है, मात्र दो सौ पचास रुपए है, तो सभी बच्चे इस बैच से भी जुड़ जाएंगे अगर नहीं जुड़े हैं तो। कोई समस्या है तो आप SSC MAKER के कस्टमर केयर नंबर पे कॉल करके बात कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे आप लोग, question number six. Question number six बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस प्रश्न को हम टेस्ट के तौर पे रखते हैं, देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। ये क्वेश्चन हम आपको बता दें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसको भाषा को आपको समझना पड़ेगा, फिर सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। और इस प्रश्न को हम टेस्ट के तौर पे रखते हैं। चलिए देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। पी क्यू का भाई है, यू टी का पिता है, जो एस का भाई है, आर क्यू की मां है, जिसकी बहन एस है, यू आर से किस प्रकार संबंधित है, बताइए। चलिए कोई प्रॉब्लम हो रही है बैच को ज्वाइन करने में तो आप SSC MAKER के कस्टमर केयर वाला जो नंबर है, हेल्पलाइन नंबर है, उस पर आप बात कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इंग्लिश की क्लास आपकी ऐप पे चलेगी, इंग्लिश की क्लास चलेगी CGL के लिए एकदम बेसिक से। एसएससी जीडी का फिजिकल पंद्रह दिन में कैसे होगा? जब कट ऑफ वाली आपको वीडियो बनाए थे एक महीना पहले, एक महीना से ज़्यादा दिन हो गया, डेढ़ महीना पहले, तो उसी में हम आप लोगों को बता दिए थे कि आप लोग रनिंग स्टार्ट कर दीजिए, फिजिकल की तैयारी करिए अगर आप उस कट ऑफ के लगभग में है तो। ये हम आप लोगों को बताए थे। फिर भी आपने स्टार्ट नहीं किया तो वो गलती आपकी है। नंबर कितना ही रहेगा, फिजिकल में फेल हो जाएंगे तो एसएससी जीडी में आपका सिलेक्शन नहीं होगा, पहले ही बता दिए थे। तो चलो ठीक है, कट ऑफ आएगा, नंबर आएगा, फिर दौड़ेंगे, तो ऐसा तो चलता रहेगा, ऐसे करते रहो। देखिए अगर फिजिकल की तैयारी करना है तो उसके लिए तो आपको पहले से प्रिपेयर करना ही पड़ेगा। ये नहीं है कि जिसमें रिटर्न है फिजिकल है तो रिटर्न है तो रिटर्न कितना हो बढ़िया कर लीजिए, आगे फिजिकल में फेल हो जाएंगे। या सिर्फ आप फिजिकल की ही तैयारी कर रहे हैं, रिटर्न की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो भी आप बेकार हैं, समझ रहे हैं। अच्छा बच्चा वही है जो पूरा बैलेंस करके चल रहा है। फिजिकल है तो फिजिकल की भी तैयारी करना है, रिटर्न है तो रिटर्न की भी तैयारी करना है। अब आपको देखना है कि कौन सा आपका सेक्शन वीक है, फिजिकल वीक है या रिटर्न वीक है। जो वीक है उस पर थोड़ा टाइम देना है, ठीक है। फिजिकल तो हो जाता है पर रिटर्न पे मेहनत ज़्यादा करना होता है। ऐसे ही जैसे एसएससी CGL है तो आपको पूरा रिटर्न पे फोकस करना है, खूब अच्छे तरीके से धुआंधार तरीके से पढ़ना है ताकि सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। बताइए अलग अलग क्वेश्चन आ रहा है, फादर होगा, हस्बैंड होगा, क्या होगा, कुछ नहीं, किसी को पता ही नहीं है। अच्छा समझा दे, देखिए आसान क्वेश्चन है, थोड़ा सा बस इसमें समझना पड़ेगा। देखिए बोल रहा है पी क्यू का भाई है, यहाँ तो आप समझ रहे हैं ना, पी क्या है, पी क्या है, क्यू का भाई है। देखिए पी जो है ना, देखिए पी जो है ना वो क्या है, क्यू का भाई है। पी भाई है तो प्लस से प्रदर्शित कर देंगे, क्यू का क्लियर नहीं है। यू टी का पिता है जो एस का भाई है। अभी यू टी एस के बारे में हम लोगों को कोई जानकारी नहीं मिली है, इस लाइन को छोड़ दीजिए। आर क्यू की मां है, आर जो है ना, ये जो आर है ना, ये क्यू की क्या है, मां है। मां है तो एक पीढ़ी ऊपर होगी। अब देखिएगा यहां पे थोड़ा सा आपको समझना है। देखिए जिसकी बहन एस है, किसकी बहन एस है बताइएगा, आर की की क्यू की? यहीं पे कंफ्यूजन होता है और प्रश्न का आंसर गलत होने लगता है। देखिए यहां पे हम आपको बताए हैं, देखिए अगर बोलता है यहां पे और, और एस की बहन है या बहन है उसकी एस, ऐसा कुछ बोलता तो ये पहले वाले की बात कर रहा है, लेकिन ये बोल रहा है जिसकी, मतलब क्यू की बोल रहा है। क्यू की बहन कौन है, एस है। देखिएगा आर क्यू का भाई है, आर जो है क्यू का क्या है, ध्यान दीजिएगा, सॉरी दो सेकंड, आर क्यू की मां है, आर क्या है, क्यू की मां है, और देखिएगा आर नहीं बोल रहा है, ये जिसकी बोल रहा है, जिसकी बहन एस है, और जिसकी बहन एस है मतलब क्यू की बहन जो है ना वो एस है। समझिएगा, यहीं पे आपको समझना है। आर क्यू की मां है जिसकी बहन एस है, मतलब किसकी, एस की, सॉरी क्यू की बहन है एस, ठीक है। अब आगे देखिएगा, इससे लाइन कौन कनेक्ट होगा, यू टी का पिता है जो एस का भाई है, जो किसके लिए करता है, जो, जो और और वाला संबंध बताया ना, उसी प्रकार से जिसकी वाला है। तो जो का मतलब है टी, टी क्या है, यू टी का पिता है जो एस का भाई है। ध्यान दीजिएगा, यू क्या है, यहां पे देखिएगा, यू टी का पिता है जो एस का भाई है। कौन भाई है, ध्यान दीजिएगा, कौन भाई है, एस का कौन भाई है, टी। यू क्या है, सॉरी ध्यान दीजिएगा, यहां पे थोड़ा समझिएगा, यू टी का पिता है जो एस का भाई है, एस का भाई कौन है, टी, एस का भाई है टी, और यू क्या है, टी का पिता है। यू क्या है ना, यू ये टी के पिता है। ये डायग्राम इस टाइप से बनेगा। अब बोल रहा है यू आर से किस प्रकार संबंधित है, तो देखा जाए तो नीचे इन लोगों के क्या है, ये संतान है, ऊपर मम्मी, ये पिताजी, ठीक है। तो यहां पे बोल रहा है यू जो है आर का क्या लगेगा, तो ये फीमेल है, ये मेल है, ऊपर पति पत्नी है, तो यू क्या लगेगा, पति। अब बताइए समझ में कहां पे नहीं आया, ये बताइए। हाँ आंसर आ रहा है हस्बैंड पति, कितने लोगों का आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर सी। यहां पे ध्यान देना है।
बताइए, ये डायग्राम क्लियर है? पति आंसर होगा, फादर नहीं, पति होगा, पति। यहाँ पे देखिए, बस यहीं पे समझना है। देखिए एक बार और इस फिगर को फिर से समझा देते हैं, कुछ बच्चे अगर नहीं समझ रहे हैं तो एक बार और इसे देख लीजिएगा। यहाँ पे आपको जिसका मतलब कि लास्ट वाले की बात कर रहे हैं, देखिए पी क्यू का भाई है तो पी क्या हो गया, क्यू का भाई हो गया। अब देखिएगा आगे बोलिए, बोल रहा है आर क्यू की मां है, आर क्या है, क्यू की मां है, फीमेल है, माइनस से प्रदर्शित कर दीजिए। जिसकी बहन एस है, मतलब क्यू की बहन क्या है, एस है। आगे बोल रहा है यू टी का पिता है जो एस का भाई है, जो एस का भाई है जो किसके लिए आता है, लास्ट वाले के लिए, मतलब टी का। टी का भाई है, सॉरी टी भाई है किसका, टी भाई है किसका, एस का। देखिएगा यू टी का पिता है जो एस का भाई है, एस का भाई कौन है, टी है, ठीक है। आगे बोल रहा है यू टी का पिता है ना, तो यू क्या हो जाएगा, टी का पिता है तो ऊपर हो जाएगा। बस डायग्राम आपका कंप्लीट। बोल रहा है यू आर से किस प्रकार संबंधित है, जो यू है वो आर का क्या लगेगा, पति, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बताइए क्लियर है? हाँ, जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं ऑप्शन नंबर सी एकदम सही है, वेरी गुड, समझ में आ गया है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, वेरी गुड, समझ में आ गया है। अच्छा चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर आप लोग दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। इस प्रश्न को हम टेस्ट के तौर पे रखते हैं और टाइम दे रहे हैं आप लोगों को पंद्रह सेकंड का। देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। दिए गए पैटर्न का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और दिए गए विकल्पों में से उस संख्या का चयन करें जो इसमें प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। क्वेश्चन मार्क यहाँ पे है और इसमें एक संख्या गायब है। मिसिंग नंबर का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर आप लोग दे। बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, एक साथ बताइए सभी स्टूडेंट, बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। एमटीएस का एग्जाम कब होगा? एमटीएस का एग्जाम के लिए बस आपके पास अप्रैल महीना ही है, मई के स्टार्टिंग में आपकी एग्जाम है, ठीक है। तो एक महीना अप्रैल दम लगा के पढ़ दीजिए, अच्छे से पढ़ दीजिए। एक स्टूडेंट बोले सर आप तक मेरा कमेंट आ रहा है कि नहीं? हाँ आपका कमेंट आ रहा है, <laughs> ठीक है। चलिए CGL बैच में reasoning कौन पढ़ाएगा? निखिल सर बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको reasoning पढ़ाएंगे, ठीक है। Math Gulshan sir, GS Jogen sir, Ashwani sir, English के एक बेहतरीन टीचर हैं, कंप्यूटर के भी हम लोगों के पास एक बेहतरीन टीचर हैं जो आपको एकदम बेसिक से पढ़ाएंगे, ठीक है, कहीं पे दिक्कत नहीं होगी।
सर जी दम कैसे लगाया जाता है? अच्छा देखिए दम कैसे लगाया जाता है बता दे, आ, टाइम आप पढ़ाई को दे दीजिए, सब कुछ त्याग दीजिए, भूल जाइए और समय अपना पढ़ाई पे लगाइए। कम से कम आठ घंटे पढ़िए, छः से आठ घंटे तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। हम नहीं बोल रहे हैं आप पंद्रह घंटे पढ़िए, अठारह घंटे पढ़िए, बीस घंटे, नहीं। अगर आप छः से आठ घंटे ही पढ़ रहे हैं ना, मन लगा के अच्छे से पढ़ रहे हैं, पूरा ध्यान केंद्रित करके पढ़ रहे हैं, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, हाँ, समय दीजिए पढ़ाई पे। आंसर आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा है? संख्याओं को ध्यान से देखिए ना, एक बार आप लोग देखेंगे तो क्लियर हो जाएगा। देखिए क्लियर नहीं हो रहा है। देखिए हम आप लोगों को क्या बताए हैं, देखिए जब कभी भी क्वेश्चन इस टाइप का मिसिंग नंबर आपके सामने हो तो आप संख्या को ध्यान से देखेंगे। संख्या क्या क्या है? सात है, तीन है, ग्यारह है, चार, नौ, तेईस, ग्यारह, सात, क्वेश्चन मार्क। संख्या देखिए तो बड़ी किस तरफ है, अगर देखा जाए इस लाइन में, अगर पूरा पूरा ऐसे देखा जाए तो ग्यारह है, ऐसे देखा जाए तो नौ है, ऐसे देखा जाए तो नीचे वाली संख्या हो जाएगी। तो आपको ऐसे नहीं देखना है। अगर हम साइड साइड देखें, ठीक है, ऊपर से नीचे देखें, अब बाएं से दाएं देखिए, अगर ऐसा देखा जाए तो ग्यारह है, अगर ऐसा देखा जाए तो तेईस है, ऐसे देखा जाए तो यहां पे हुआ, क्योंकि ग्यारह सात से सभी संख्याएं बड़ी है। तो अब प्रश्न क्या हो गया, बहुत ही आसान हो गया सॉल्व करना, क्योंकि आपको पता चल गया कि सात और तीन को ही हम कुछ करेंगे तो ग्यारह आएगा, ठीक है, चार और नौ को ही कुछ करके तेईस लिखा है, ठीक उसी प्रकार से ग्यारह सात को उसी प्रकार से करना है जो इस ऑप्शन में एक मिल जाएगा। तो आप ये सोचिए कि सात तीन को क्या करे, देखिएगा सात तीन को क्या करे ग्यारह हो जाए, सात प्लस तीन करेंगे और प्लस एक कर देंगे, नौ चार तेरह प्लस एक चौदह, ना ऐसे नहीं हो रहा है। और देखिए सात को तीन से क्या करेंगे, स्क्वायर कर दीजिए, क्यूब करिए, नहीं इतना नहीं करना है। अगर गुना कर दे तो सात त्री के इक्कीस हो रहा है, देखिएगा जोड़ रहे हैं तो दस हो रहा है, कुछ दिमाग में आ रहा है? देखिए एक बार आप क्या करिए, गुना करिए, एक बार आप जोड़िए, ठीक है, और बीच में माइनस कर दीजिए। कहने का मतलब है इसे सात गुने तीन करेंगे तो क्या होगा, इक्कीस होगा। एक बार सात प्लस तीन करिए, सात तीन क्या होगा, दस होगा। अगर इक्कीस में से दस को क्या करे, माइनस कर दे तो क्या होगा, ग्यारह, और ग्यारह यहां पे दिया हुआ है। समझ में आ रहा है? अच्छा इसे भी देखिएगा, चार गुने नौ करेंगे, क्या, चार गुने नौ, चार नौ क्या होगा, छत्तीस होगा। एक बार करेंगे चार प्लस नौ, नौ चार तेरह होगा, माइनस करिएगा तो ये तीन, ये दो, तेईस हो रहा है, तेईस यहां पे दिया भी है। क्या करना है, एक बार गुना करना है, एक बार जोड़ना है, अंतर निकाल लेना है, यही तो हो रहा है। चलिए इधर देखिएगा, ग्यारह गुने सात करेंगे, क्या करेंगे, ग्यारह गुने सात, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सेवेंटी सेवन। फिर एक बार क्या करेंगे, ग्यारह प्लस सात, ग्यारह सात क्या होगा, अठारह, माइनस करेंगे, सत्रह में से आठ जा नौ, छह में से एक जा पांच, फिफ्टी नाइन, क्या आ रहा है, फिफ्टी नाइन।
एक बार क्या करिए, गुना करिए, जोड़िए, आंसर आ रहा है 59। क्या 59 ऑप्शन में है? हाँ है, ऑप्शन नंबर ए में है। क्लियर है, समझ में आ गया? बताए, समझ में आ गया तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नहीं आया तो दोबारा समझाएंगे। चलिए वेरी गुड, चलिए बहुत अच्छे। नेक्स्ट देखें, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर भी आप लोगों को देना है, सारे स्टूडेंट आंसर देंगे। यदि तीन जनवरी का दिन रविवार हो तो उस महीने के चौथे बुधवार के तीन दिनों बाद कौन सी तारीख होगी? इसका आंसर दीजिए। तो देखिए कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, फटाफट आंसर दीजिए, सिंपल क्वेश्चन है, हम देख रहे हैं कितने स्टूडेंट हैं जो आंसर इस क्वेश्चन का दे रहे हैं, फटाफट कमेंट करके बताइए, फटाफट कमेंट करिए, सारे स्टूडेंट कमेंट करें, कमेंट करें क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताएं, सारे स्टूडेंट एक साथ बताएं। इकतीस होगा, तीस होगा, छब्बीस होगा, कुछ भी आंसर आ रहे हैं सारे ऑप्शन। देखिए तीन जनवरी का दिन बोल रहा है, देखिएगा समझिए सारे स्टूडेंट, तीन जनवरी का दिन क्या बोला है? और रविवार। तीन जनवरी को क्या बोला है? रविवार, ठीक है। अब देखिए उस महीने के चौथे बुधवार, अगर दो की बात करें, एक की बात करें तो बुधवार तो आएगा नहीं, अगर चार की बात करें, चार जनवरी, ठीक है, चार जनवरी को क्या हो जाएगा? सोमवार हो जाएगा। पांच जनवरी की बात करें, पांच जनवरी को क्या हो जाएगा? मंगलवार हो जाएगा। देखिएगा छह जनवरी की बात करें तो छह जनवरी को क्या होगा? छह जनवरी को बुधवार। पहला बुधवार पड़ रहा है छह को, पहला पड़ रहा है छह को, छह में सात जोड़ेंगे तेरह, तेरह को क्या होगा? अगला बुधवार दूसरा होगा, तेरह सात जोड़ेंगे बीस, बीस को क्या हो जाएगा? बीस को तीसरा बुधवार होगा, और सात जोड़ दीजिए सत्ताईस, सत्ताईस को क्या होगा? चौथा बुधवार। चौथे बुधवार यहां बोला उस महीने के चौथे बुधवार के तीन दिनों के बाद कौन सी तारीख होगी? तो चौथे बुधवार सत्ताईस को पड़ रहा है, प्लस तीन दिन जोड़ दीजिए तो क्या होगा? तीस। कौन सी तारीख पड़ेगी? तीस जनवरी पड़ेगा, ऑप्शन नंबर ए आंसर होगा। अब आप लोगों का कैसे छब्बीस आ रहा है, इकतीस आ रहा है, तेईस आ रहा है, बताएं तो आप लोग। आंसर होगा तीस। बताए सात सात दिन जोड़ के ऐसे करिए, सत्ताईस प्लस तीन तीस, तीस तारीख होगा, तीस जनवरी पड़ेगा। क्लियर है?
ठीक है, चलिए एसएससी जीडी फिजिकल के बारे में अभी हम इस क्लास के बाद आप लोगों को एसएससी जीडी फिजिकल डेट के बारे में बताएंगे इस क्लास के बाद, ठीक है। एक अन्य क्लास शेड्यूल करा रहे हैं, उसके बाद से हम आप लोगों को एसएससी जीडी फिजिकल डेट के बारे में डिटेल में बताने वाले हैं, ठीक है। परेशान होने की जरूरत नहीं है जो स्टूडेंट एसएससी जीडी वाले हैं। हाँ, इस क्लास के बाद आप लोग तुरंत जुड़ेंगे साढ़े नौ बजे, ठीक है। चलिए क्लियर है, आगे चले। तीस सबका आगे आंसर, बहुत अच्छे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, कथन निष्कर्ष का है। आंसर आप सभी स्टूडेंट दीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, कथन में बोल रहा है कुछ गिलास चम्मच है, सभी चम्मच जग है। निष्कर्ष में बोल रहा है सभी जग गिलास हैं, कुछ चम्मच गिलास हैं। अब इसमें थोड़ा सा आंसर आप लोग बताइए तो क्या होगा, निष्कर्ष कौन सा सही होगा। पढ़िए एक बार, छोटा सा डायग्राम बनाइए और आंसर दीजिए। कथन निष्कर्ष का सिंपल क्वेश्चन है, आसान है, पूछा गया है। चलिए फिजिकल का रिजल्ट आ गया, अभी हम आप लोगों को बताएंगे इस क्लास के बाद तुरंत, ठीक है। हाँ, साढ़े नौ बजे इसका आंसर दीजिए। बहुत अच्छे, कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, कुछ लोग नहीं दे रहे। ट्रेडमैन की आपके लिए क्लास चल रही है, CRPF TRADESMEN की क्लास बहुत ही शानदार तरीके से चलाया जा रहा है ऐप पे, तो सभी बच्चे जुड़ जाएंगे ट्रेडमैन के लिए, ठीक है। हाँ, CRPF TRADESMEN के लिए देखिए बोल रहा है कुछ गिलास चम्मच है, तो कैसे करेंगे, एक सर्कल आप बनाएंगे किसका, गिलास का। देखिए समझिएगा सभी स्टूडेंट, देखिए कैसे इसको बनाते हैं। एक सर्कल बना लेंगे गिलास का, ये गिलास का सर्कल हो गया, लेकिन ये बोल रहा है कुछ गिलास चम्मच है, पूरा गिलास नहीं, कुछ गिलास में से भाग काट लीजिए, लिख लीजिए क्या है, चम्मच है। क्या है, कुछ गिलास क्या है, चम्मच है। फिर बोल रहा है सभी चम्मच जग हैं, ये जितने के जितने चम्मच है ना, ये क्या है, जग है, ठीक है। ये डायग्राम बना। अब बोल रहा है निष्कर्ष देखिएगा, सभी जग गिलास हैं, क्या सभी के सभी जग गिलास के अंदर है? नहीं। अगर कुछ जग गिलास की बात करता तो बोलते हैं हाँ, लेकिन ये बोल रहा है सभी जग गिलास हैं, तो सभी जग, जग वाला सर्कल क्या गिलास के अंदर है? नहीं, तो गलत। फिर बोल रहा है कुछ चम्मच जग है, कुछ चम्मच जग है, तो देखा जाए तो चम्मच का कुछ हिस्सा जग में है, तो देखा जाए सभी के सभी चम्मच जग है। तो कुछ बोल रहा है, समझिएगा, बोल रहा है कि कुछ चम्मच क्या है, जग है, तो हाँ है। यहां पे कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि सभी की बात कर रहा है, तो सभी की यहां पे देखा जाए तो सभी तो है, सभी बोल रहा है, कुछ बोल रहा है, बात सही है, ठीक है, है तो आंसर दीजिए कौन सा सही है, केवल निष्कर्ष second, option number A, option number A answer हो जाएगा, सी आंसर नहीं होगा। कुछ लोग बोल रहे हैं गलत है, गलत नहीं है। ऑप्शन नंबर ए, कुछ चम्मच जग है। क्या चम्मच का हिस्सा जग में है? कुछ है, पूरा का पूरा है तो है, बस इतना ही दिमाग लगाना है, ज्यादा दिमाग लगाएंगे गलती होगी। क्लियर है? आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बताइए समझ में आ गया तो? बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए डेली आप लोगों की ये जो क्लास है ना आठ बजे चलती है, एट पी एम से, ठीक है। आठ बजे आप लोग कॉपी पेन लेके बैठ जाया करिए सभी के सभी स्टूडेंट, ठीक है। मन लगा के पढ़िए, अच्छे से तैयारी करिए। CGL की क्लास हम आप लोगों के लिए एक अप्रैल से स्टार्ट करा रहे हैं ऐप पे, संकल्प बैच में। चलिए इसका आंसर दीजिए तो देखिए कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर दस इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है और निम्नलिखित में से कौन सा वेन आरेख निम्नलिखित वर्गों के बीच संबंध को सही ढंग से प्रदर्शित करता है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और परमाणु, क्या होगा? कौन सा डायग्राम इसका बनेगा बताइए। इस प्रश्न को हम टेस्ट के तौर पे रखते हैं। चलिए आंसर दीजिए तो देखें। सर क्वेश्चन की संख्या बढ़ा दो। हाँ क्वेश्चन की संख्या बढ़ा देंगे, क्वेश्चन की संख्या बढ़ा देंगे, इसके लिए परेशान होने की आपको जरूरत नहीं है। हाँ अभी हम आप लोगों को कुछ बेसिक क्वेश्चन करा रहे हैं। हाँ अब आगे चल के धीरे धीरे लेवल बढ़ा देंगे, क्वेश्चन की संख्या भी बढ़ा देंगे, ठीक है। बताएं क्या आंसर होगा। हाँ मन लगा कि पढ़िए सारे स्टूडेंट आज की क्लास को आप लोग लाइक कर दीजिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़िए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए। कोई डाउट है, क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट करिए। आपको कुछ बातें करना है, कुछ पूछना है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे SSC MAKER सर्च करके फॉलो करके जुड़ जाइए, ठीक है। देखिए समझिए, आंसर दे रहे हैं, कुछ स्टूडेंट दे रहे हैं, कुछ लोग नहीं समझ पा रहे, कुछ लोग ए बोल रहे हैं, बी बोल रहे हैं, सी डी सारे ऑप्शन बोल रहे हैं, तो थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। हाँ पढ़े हैं इतना तो समझ ही रहे होंगे। देखिए इलेक्ट्रॉन क्या होता है जानकारी है, प्रोटॉन और परमाणु। तो देखिए इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के कण से परमाणु बनता है, ठीक है, ये तो आप लोगों ने देखा होगा। तो देखा जाए तो इसको ज्यादा नहीं समझना है। तो इलेक्ट्रॉन जो है ना ये परमाणु का हिस्सा है, प्रोटॉन भी जो है ना ये परमाणु का ही हिस्सा है, ठीक है। तो और इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों अलग अलग चीजें हैं। तो इसको एक सर्कल बनाएंगे परमाणु का, इसके अंदर होगा इलेक्ट्रॉन और ये हो गया प्रोटॉन, बस ऑप्शन नंबर ए आंसर। इतना ही करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, ऑप्शन नंबर ए होगा।
AGNIVEER के लिए तो क्लास चल रही है आपकी, AGNIVEER के लिए तो आपका पूरा कोर्स भी लगभग कंप्लीट हो चुका है। हाँ, कुछ चैप्टर बचे होंगे तो भी एक दो दिन में कंप्लीट कर दिए जाएँगे, ठीक है। <laughs> क्लियर है? हाँ, कुछ नहीं करना है। इलेक्ट्रॉन परमाणु का हिस्सा है, प्रोटॉन भी परमाणु का हिस्सा है, तो परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन इस तरह से कर लेंगे। ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्लियर है? समझ में आ गया है सभी को? बहुत अच्छे। चलिए, समझ में आ गया है तो मन लगा कि आप लोग पढ़िए, कोशिश करिए आपका समय पढ़ाई में ही ज्यादा से ज्यादा लगे, क्योंकि पढ़ाई एकमात्र ऐसा विकल्प है जिससे आप एग्जाम को पास करेंगे, सिलेक्शन लेंगे और आपकी लाइफ शानदार होगी। इसलिए आप सभी स्टूडेंट पढ़िए, मन लगा के आप लोग तैयारी करिए। कोई भी डाउट है, क्वेरी है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। चलिए एक बार जल्दी से आप लोग कमेंट करके ये बताइए तो आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी और कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किया है। दस क्वेश्चन कराए हैं, कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए हैं, क्लास कैसी लगी। क्लास अच्छी लगी है तो सारे स्टूडेंट लाइक कर दे, शेयर कर दे, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। फटाफट एक बार कॉमेंट करके आप लोग बताएँ, हम देखना चाहते हैं कितने बच्चे ऐसे हैं और कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किया। ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही हैं, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, आप लोगों को बता दें SSC CGL के लिए, SSC CGL 2023 एग्जाम के लिए SSC MAKER ऐप पे हम लोग चला रहे हैं एक अप्रैल से संकल्प बैच 100% सिलेक्शन के लिए, ठीक है। तो सभी बच्चे इस बैच से जुड़िए, पढ़िए और अपने सिलेक्शन को 100% सुनिश्चित करिए। कूपन कोड आप लोग लगाएँगे CGL 40, 40% का ऑफ हो जाएगा। ये 5 अप्रैल तक ऑफर है, सभी बच्चे जरूर जुड़ेंगे, ठीक है। कोई आपको डाउट है, क्वेरी है बैच से रिलेटेड तो आप SSC MAKER के customer care number seven zero eight zero one zero eight triple five इस नंबर पे कॉल करके बात कर सकते हैं, ठीक है। क्लासेस एकदम बेसिक से दी जाएँगी, जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर, ठीक है। हाँ, CRPF के लिए बता दें, CRPF technical and tradesman exam 2023 के लिए SSC MAKER ऐप पे एक स्पेशल बैच चलाया जा रहा है 100% सिलेक्शन के लिए। बैच की फी बहुत ही कम है, मात्र दो सौ पचास रुपए। इस बैच में भी आपकी सभी की सभी क्लासेस एकदम बेसिक से जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर स्टार्ट हो गई हैं। तो जो स्टूडेंट CRPF एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सभी बच्चे जुड़ जाए और तैयारी पे अपने फोकस करें, ठीक है, और सिलेक्शन को सुनिश्चित करें, ठीक है। पढ़िए आप लोग मन लगा के। चलिए, हाँ, कोई भी डाउट है, क्वेरी है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम पे भी आप SSC MAKER सर्च करके फॉलो करके जुड़ जाइए, वहां पे मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास को यहीं तक रखेंगे, बाकी आपकी नेक्स्ट डे क्लास होगी। हाँ, क्लास बहुत ही अच्छा लगा है, सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं, कुछ स्टूडेंट बता रहे हैं सात क्वेश्चन है, दस है, आठ है। देखिए, जिनका कम क्वेश्चन हो रहा है ना, आठ से नीचे जा रहे हैं, सात छः पाँच चार तीन दो एक जीरो वाले, मेहनत करने की जरूरत है और अच्छे से पढ़ने की जरूरत है, प्रैक्टिस करने की जरूरत है। कोई डाउट है, क्वेरी है तो आप मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है। हाँ, अच्छे से आप लोग पढ़िए, मन लगा के तैयारी करिए और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करिए।
सर आप मेरा कमेंट नहीं देख, कमेंट आप सभी का देख रहे हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। चलिए ठीक है, चलिए तो आज की क्लास को आप लोग शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। अभी आप लोगों के लिए साढ़े नौ बजे एक और हम क्लास शेड्यूल कराएंगे जिसमें एसएससी जीडी के बारे में जानकारी देंगे, ठीक है। तो सभी बच्चे जुड़े रहेंगे, मन लगा के पढ़ते रहेंगे। कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, ठीक है। तो आज की क्लास को आप सभी स्टूडेंट लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। शेयर भी जरूर करिएगा, आपके पास जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप है, घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी है उन्हें भी बताइए SSC MAKER से जुड़े, पढ़े और सिलेक्शन ले, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं, बाकी आपकी नेक्स्ट डे क्लास होगी कल आठ बजे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।
अगर लक्ष्य हो निश्चित तो तकदीर बदल जाती है और मिल जाए सरकारी नौकरी तो जिंदगी संवर जाती है। आपके सफलता के मार्ग में आ रही बाधाओं को एक और करते हुए हम ले चलेंगे आपको सफलता के द्वार। तो CRPF में अपनी 100% सिलेक्शन सुनिश्चित करने के लिए ज्वाइन करें SSC MAKER का CRPF स्पेशल बैच, जिसमें आपको अनुभवी अध्यापकों के माध्यम से सभी क्लासेस एकदम बेसिक से दी जाएंगी। तो अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करिए SSC MAKER का ऐप या दिए गए नंबर पर कॉल करें।